हैलो गूड मॉनिंग मेरे प्यारे दोस्तों यह देख सकते हैं आज मैं 3-4 दिन से बहुत ही हाड वर्क कर रहा हूँ सावुदी अरब में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हाड वर्क कुछ नहीं है मेरे लिए लेकिन तो क्या है कि धूप बहुत जादा है धूप से ही जो मिट्टी गिराना रहा है पहले तो मैं इसको पूरा क्लीन किया हूं सारे जड़ को क्लीन कर देने के बाद से इसमें जो है कि लाला करके मिट्टी डाला हूं यहां पर देखिए यहां पर भी गिराया हूं मिट्टी इसको पूरा जो है कि फैलाना भी है पहले तो मैं इसको गि आए आप देख सकते हैं अभी हो सके अगले महने में खजूर पकना चाली हो जाएगा और यहां पर देख सकते हैं मेरा काम पूरा हो चुका है यहां पर जड़ में देख सकते हैं यह देखिए खजूर इसमें एक ही इती है तो यहां जड़ में देख सकते हैं पूरा फैला दि तो यहां पर देख सकते हैं इसमें भी काम हो चुका है अब जो है कि इधर के साइड में जितना ख़जूर दिखाई दे रहा है यह सारे में काम करना है हमको अगर आज नहीं ख 125 होगा तो कल तो होना ही है हाँ तो दोस्तो छाओं में अराम करकर के काम करना पड़ रहा है क्योंकि धूप बहुत जादा है थोड़ी देर में पसीना बहुत जादा हो जा रहा है इसलिए हम जो है कि थोड़ी देर बैठ बैठ करके कर रहे हैं यहां पर जो है कि एक ही बार नहीं कर पाएंगे तो इसलि और रही काम किया वनेगा यहां पर दीख सकतेएं दोस्तों मैंने कितना मिटी खाली कर दीया है और यह टरोली है इसी टरोली के मादःम से जह हमको ले जा ले करके खजूर में गिराना रहता है यहां पर देख सकते हैं यह बेलचा है बेलचा को जो एक इच्छवल बोला जाता है ट्रोली को अर्बिया बोला जाता है यहां पर देख सकते हैं यही सारी खजूर है सारे खजूर के जड़ में मट्टी गिराना है तो दोस्तों फाइनली मे मैं रूम में आ गया हूं दोस्तों तो दोस्तों आप लोगों से हमेशा मैं रिक्वेश्ट करता हूं तो हमेशा रिक्वेश्ट करूंगा है कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूज कर दीजिएगा नोटिपिक कीजिएगा आप लोग ओके दोस्तों बाई